नमस्कार, आप देख रहे हैं next9sports और स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ अभिलाष। भारत और वेस्टइंडीज के बीच दूसरा पेटीएम वनडे इंटरनेशनल विशाखापट्टनम में खेला जा रहा है और यहां पर कप्तान विराट ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया है। बता दें आपको कि भारत का एक विकेट भी गिर चुका है। यहां पर रोहित शर्मा ने कहा कि शिखर आज तुम रन बनाओ, मैं जा रहा हूं घर। दूसरी बात यह है कि यहां पर जो virat kohli ने जो आज कॉम्बिनेशन खिलाया है वो काफी शानदार रहा है, क्योंकि यहां पर खलील अहमद को टीम से बाहर किया गया है और कुलदीप यादव की एंट्री हुई है। आपको रूबरू कराते हैं विशाखापट्टनम के कुछ आंकड़ों से। दरअसल ये विशाखापट्टनम का वही मैदान है जहां पर महेंद्र सिंह धोनी ने ऐतिहासिक 148 रनों की पारी खेली थी और उसके बाद दुनिया को शायद सबसे बेहतर क्रिकेट इतिहास का फिनिशर मिला था। ये वही मैदान है जहां पर भारत ने अट्ठावन रनों से पाकिस्तान को हराया था, जिसमें महेंद्र सिंह धोनी का बल्ला गरजा था और एक बेहतरीन शतक उनके बल्ले से निकला था। वो दादा का भरोसा था जो धोनी को यहां तक लेकर आया। अब बात करते हैं virat kohli की। विशाखापट्टनम का मैदान वही मैदान है जहां पर विराट के आंकड़े सबसे बेहतरीन हैं। चार मैचेस में 399 रन विराट ने किए हैं इस मैच से पहले और औसत करीब निन्यानवे दशमलव पाँच शून्य, सौ की औसत के आसपास का यहां पर एवरेज रहा है विराट का। तो विशाखापट्टनम का मैदान क्या भारत के लिए लकी होगा, ये बहुत ज्यादा सोचने वाली बात है। बहरहाल आपको बता दें कि वेस्टइंडीज के कप्तान jason holder ने एक बड़ा बयान दिया मैच से ठीक पहले। उन्होंने कहा कि हमारे पास ऐसी टीम है जो भारत को भारत में हरा सकती है और हम इन चार मैचेस में वो पूरी तरह से दिखाने की कोशिश करेंगे। खैर, कहीं ना कहीं jason holder अपने आप में सही बात भी कह रहे थे, क्योंकि इस टीम में मार्लन सैमुअल्स हैं, हेटमायर का हमने एक बेहतरीन शतक देखा पिछले मैच में। हो सकता है कि आज शायद वेस्टइंडीज की टीम एक अगर भारत को छोटे स्कोर में रोकने में सफल होती है तो शायद चेस डाउन भी कर दे एक टारगेट को। लेकिन अब सोचने वाली बात यह है कि आज जब कल तीसरे वनडे मैच के लिए टीम डिसाइड होगी तो क्या यही टीम तीसरे वनडे मैच में खेलती हुई नजर आएगी, क्योंकि बीसीसीआई ने जो टीम का ऐलान किया था वो सिर्फ दो वनडे मैचेस के लिए किया था। अब बचे हुए तीन मैचेस के लिए क्या बीसीसीआई टीमों में बदलाव करेगी? इस फहरिस्त में सबसे बड़ा जो नाम चर्चा का विषय बना है वो नाम है पृथ्वी शॉ। खबरों की माने तो पृथ्वी शॉ टीम मैनेजमेंट की, virat kohli की और रवि शास्त्री की पहली पसंद बने हुए हैं। अब ये बात हम सभी जानते हैं कि जब virat kohli की कोई पसंद होती है तो virat kohli उसे पाने में पूरी ताकत लगा देते हैं।
ऐसे में क्या अगले मैच में शिखर धवन को टीम से बाहर किया जाएगा, क्या रोहित शर्मा को रेस्ट कराया जाएगा, ये भी सोचने का विषय है। क्योंकि अगर भारतीय टीम यहाँ पर मैच को जीतती है तो हो सकता है कि भारत इसी कॉम्बिनेशन के साथ जाए, लेकिन अगर यहाँ पर आप जीतते भी हैं, पृथ्वी शॉ को आप मौका देना चाहते हैं, तो भी शिखर या रोहित में से कोई ना कोई एक बाहर बैठेगा। हो सकता है रेस्ट भी कराया जाए क्योंकि भारत को ऑस्ट्रेलिया जाना है। लेकिन यहाँ पर सभी बल्लेबाज ये कहेंगे कि भाई मैंने रन्स किए हैं, मुझे रन्स बनाने हैं, मैं कॉन्फिडेंस लेके जाना चाहता हूं, आप मुझे बाहर क्यों बैठा रहे हैं? क्योंकि शिखर धवन, रोहित शर्मा दोनों टेस्ट टीम से ड्रॉप्ड है। तो क्या इन खिलाड़ियों की जगह बाकी खिलाड़ियों को मौका मिल सकता है? ये भी देखना दिलचस्प होगा। तो चलिए फिलहाल इस खास अपडेट में इतना ही। आपसे कुछ देर में फिर हाजिर होंगे एक नई अपडेट के साथ। फिलहाल हमें दे दीजिए इजाजत और हाँ, हमारे चैनल next9sports को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए।